सो नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे एक नए वीडियो पर। आज है 19 फरवरी और आज मिड निफ्टी का एक्सपायरी था, तो मैंने आज मिड निफ्टी में ही Trade लिया है। मैं एक्सपायरी डे पे ही Trade करना पसंद करता हूँ ज़्यादातर। तो मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ कि मैं अपने ट्रेडिंग अकाउंट में दस हज़ार का कैपिटल यूज़ करता हूँ और मैंने आज के डेट में जो भी Trade लिए हुए हैं वो पाँच छः हज़ार का कैपिटल ही मैंने यूज़ किया हुआ है हर Trade में। अभी आगे चल के मैं अपने ऑर्डर लिस्ट में आपको ले चलूँगा और दिखाऊंगा कब कब मैंने Trade लिया। मैंने दिन भर के तीन Trade लिए हुए हैं और तीनों Trade में मेरे पाँच छः हज़ार के आसपास ही मेरा जो है कैपिटल यूज़ हुआ है। तो ऑर्डर में चलने से पहले मैं आपको मिड निफ्टी का ग्राफ खोलकर आज के मार्केट का सेंटिमेंट दिखा देता हूं कि आज मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर रहा था और कल की ओपनिंग और आज का क्लोजिंग क्या था। तो हम खोल लेते हैं मिड निफ्टी का चार्ट। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर मैंने अपने पाँच पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे मिड निफ्टी का चार्ट मैंने ओपन कर लिया है उन्नीस तारीख उन्नीस फरवरी का। आप देख सकते हैं यहाँ पर डेट। और जैसा कि हम जान लेते हैं कि कल के डेट में जो मार्केट क्लोज किया हुआ था मिड निफ्टी का, वो यहाँ इस लेवल पे ग्यारह हज़ार दस के लेवल पे कल की क्लोजिंग हुई थी और आज गैप अप ओपन हो, होता है और करीब करीब पचास पॉइंट का गैप अप ओपन करता है मार्केट मिड निफ्टी का। उसके बाद से तुरंत सेलिंग चालू होती है और मार्केट गिर कर आ जाता है वापस से करीब करीब उसी लेवल पे ग्यारह हज़ार बीस के लेवल पे। और उसके बाद मार्केट करीब करीब एक घंटे पैंतालीस मिनट तक के लिए साइडवेज हो जाता है मार्केट। उसके बाद से थोड़ी बाइंग स्टार्ट होती है मार्केट में और आप देख सकते हैं मार्क मार्केट ने मूवमेंट दिखाई है अप अपवर्ड की तरफ। ये आप देख सकते हैं मूवमेंट अपवर्ड की तरफ थोड़ी बहुत हुई है मार्केट में। और उसके बाद मार्केट जो है आज क्लोज हुआ है ग्यारह हज़ार चौबीस पे, यानी कि मार्केट कुल पूरे दिन में जो है आज पचास पॉइंट के ही भीतर मूव कर रहा था। काइंड ऑफ साइडवेज ही इसको कह सकते हैं मार्केट को। तो आज का मार्केट जो है कुछ खास Trade लेने लायक था नहीं, तो मैंने भी काफ़ी छोटे छोटे Trade लिए हुए हैं। मैंने हालांकि तीन Trade एग्जीक्यूट किया मैंने अपना, जिसमें मैंने थोड़ा बहुत profit निकाल कर ये वीडियो रिकॉर्ड किया है ताकि मैं आपको दिखा सकूं मेरा profit और कुछ स्ट्रेटेजी मैं आपको बता सकूं कि मैंने मैंने क्या follow किया हुआ है और beginners को हेल्प हेल्प मिल सके कि आप भी उस स्ट्रेटेजी को follow करके छोटे छोटे Trade करके profit निकाल सकें। तो आइए अब हम जान लेते हैं अपने ऑर्डर लिस्ट में और देखते हैं हमने कब Trade लिया और क्या स्ट्रेटेजी follow किया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर मैंने ऑर्डर लिस्ट खोल रखा है और मैंने पहला Trade जो लिया हुआ है वो एक बज के तीस मिनट यानी कि डेढ़ बजे मैंने पहला Trade लिया हुआ है। और मिड निफ्टी का जो स्ट्राइक प्राइस मैंने यूज़ किया था वो ग्यारह हज़ार पचास का कॉल साइड का था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज तो एक्सपायरी था मिड निफ्टी का और जिसकी वजह से काफ़ी डिस्काउंट प्राइस में आज मुझे इन द मनी में ही, स्ट्राइक प्राइस में ही काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में मुझे प्रीमियम देखने को मिल रहा है आपको स्क्रीन पर। तो ये छः रुपये सत्तर पैसे, आप ये मत सोचिएगा कि आउट ऑफ द मनी है, ये एक्चुअली है तो इन द मनी. तो मैंने यहाँ पर दस लॉट से Trade किया हुआ है, जिसको मैंने सेल भी किया दस लॉट के साथ सीधे सीधे चार मिनट के अंदर, और मैंने यहाँ पर पॉइंट सेवेंटी पैसे का मार्जिन ग्रैब किया, जिसकी वजह से मुझे पच्चीस पाँच सौ पच्चीस रुपये का profit पहले Trade में हो रखा था। फिर आइए मैं आपको ग्राफ में दिखाता हूँ कि मैंने क्या स्ट्रेटेजी follow किया हुआ था। बैक करके मिड निफ्टी का वापस से मैं ग्राफ खोल लेता हूँ, और तो ये देखिए मैंने मिड निफ्टी का ग्राफ वापस से ओपन कर लिया है और आपको मैं कुछ लेवल दिखाना चाहता हूँ। जैसा कि आप इस लेवल को गौर करिएगा, मैंने ग्यारह हज़ार तीस का लेवल ड्रॉ करके रखा हुआ था। इसके ऊपर मार्केट रहने वाला था तो मैं हर बार कॉल साइड का ही जो यहाँ पे Trade देख रहा था। ग्यारह हज़ार तीस के लेवल को ये जब ब्रेक करता तो मैं पुट साइड का यहाँ पर Trade लेने वाला था, क्योंकि आप देख सकते हैं एक दो तीन मल्टीपल्स टाइम यहाँ पर मार्केट टच करके ग्यारह हज़ार तीस के लेवल को ऊपर की तरफ मोमेंट दिखा रहा था। यानी कि आप यहाँ से मार्केट की साइकोलॉजी को समझिए कि सेलर्स जो है यहाँ पर एक्टिव थे ग्यारह हज़ार पचास के लेवल पे, और ग्यारह हज़ार पचास के लेवल पे मार्केट जाते ही नीचे की तरफ मूवमेंट हो रहा था, सेलिंग चालू हो जा रही थी, और ग्यारह हज़ार तीस के लेवल पे बायर्स फिर से एक्टिव हो जा रहे थे। तो इसी चीज़ को मैंने ध्यान में रखते हुए यहाँ पर आपको दिखाता हूँ मैं, मैं डेढ़ बजे जो मैंने Trade लिया हुआ था वो आप देख सकते हैं इस लेवल पे, क्योंकि वापस से मैंने आपको बताया ग्यारह हज़ार तीस का लेवल मैंने मार्क करके रखा हुआ था। मैं देख चुका था कि इस कैंडल की क्लोजिंग अगर इसके ग्यारह हज़ार तीस के नीचे होती तो मैं पुट साइड कर लेता, लेकिन यहाँ पर क्लोजिंग जो है ऊपर की तरफ हुई है, तो मैंने अपना फटाक से यहाँ पर बाइंग ऑर्डर सेट कर दिया है ग्यारह हज़ार तीस के ऊपर जब ये कैंडल स्टार्ट हुआ है। देखिए आप डेढ़ बजे, आपको मैं क्लियर स्क्रीन करके और अच्छे से दिखा देता हूँ, ये डेढ़ बज रहे हैं और मैंने इस कैंडल पे जब मुझे कंफर्मेशन मिल गया इस कैंडल की कि यहाँ पे क्लोजिंग अपवर्ड की तरफ हो चुकी है, मतलब इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज हो चुका है मार्केट, तो मैंने यहाँ पर वापस से अपना Trade इस कैंडल के लो पर मैंने अपना एग्जीक्यूट कर दिया बाइंग ऑर्डर। फिर उसके बाद मार्केट थोड़ा सा मोमेंट काफ़ी तेज़ी से होने लगी थी, मतलब रेड में जा रहा था कैंडल, तो मैंने वापस से अपना सत्तर पॉइंट के अंदर, जैसा कि मैंने आपको बताया चार मिनट के अंदर, यानी कि करीब करीब सेम कैंडल में ही मैंने अपना Trade एग्जीक्यूट कर दिया, सेल का सेल आउट, सेल आउट कर दिया अपना सेम Trade. तो 525 का मुझे profit हो गया मात्र पाँच हज़ार रुपये लगाकर कैपिटल यूज़ करके। फिर मैंने दोबारा जो Trade लिया वो आपको दिखा, बैक कर लेते हैं और ऑर्डर लिस्ट में आ जाते हैं। आप देख सकते हैं आप दो बज के सोलह मिनट पे मैंने अपना दूसरा ऑर्डर लिया और मैंने फिर से वापस से चार मिनट के अंदर सॉरी चार मिनट के अंदर मैंने पचहत्तर क्वांटिटी और ऐड किया। आ, हाँ तो मेरा दूसरा जो Trade था वो मैंने 600 का क्वांटिटी यूज़ किया इस बार और वापस से एवरेज मैंने एक लॉट और लेकर उसको सात रुपये समथिंग पे मैंने अपना प्रीमियम को ला दिया। पहले तो मैंने बाय किया था आठ पैंसठ पे, बट उसके बाद मार्केट मुझे थोड़ा सा लॉस दिखाने लगा तो मैंने एवरेज किया, जिसकी वजह से सात रुपये समथिंग का मेरा प्रीमियम हो चुका था उस टाइम पे उस Trade का, जिसको मैंने स्क्वायर ऑफ किया। आप देख सकते हैं नौ तीस पे, सॉरी नौ रुपये तीस पैसे पे। तो करीब करीब यहाँ पे मुझे दो ढाई रुपये का profit हुआ है इस Trade में। आपको मैं अभी पोर्टफोलियो में चल के दिखाता हूँ कि मुझे कितने का profit, सेकंड सॉरी मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल दिया था तीन Trade, लेकिन मैंने लिया हुआ था सिर्फ दो ही Trade आज का, तो उसके वजह से आपको पोर्टफोलियो में पहले चल के मैं अपना profit दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं मेरा profit ग्यारह सौ तिरालीस रुपये का मेरा आज का profit है, सिर्फ साढ़े पाँच हज़ार रुपये कैपिटल लगाकर, जो कि एक डिसेंट profit है। अब मैं आपको निफ्ट सॉरी मिड निफ्टी के ग्राफ पे चल के अपना सेकंड Trade दिखाता हूँ कि मैंने कहाँ पे लिया था। या आप टाइम नोट कर लीजिए, दो बज के सोलह मिनट पे। तो हम बैक कर लेके वापस से आ जाते हैं मिड निफ्टी के ग्राफ पर। जी हाँ, तो मैंने अब वापस से मिड निफ्टी का ग्राफ ओपन कर लिया है और आप देख सकते हैं चौदह बज के यानी कि सोलह मिनट पे जो मैंने अपना Trade एग्जीक्यूट किया था। तो जी हाँ, इस, इस कैंडल को आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे कहीं पे मैंने अपना जो Trade लिया हुआ था। तो अब आपको मैं बताता हूँ अपना स्ट्रेटजी मैंने यहाँ पे क्या follow किया था। आप कैंडल को ध्यान दीजिएगा, कैंडल पे कैंडल की साइकोलॉजी को समझना होगा अब आपको यहाँ पर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो मैंने जिस लेवल, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ग्यारह हज़ार पचास का लेवल जो था, बार बार वहाँ पर मार्केट जो है टच करने के बाद नीचे की तरफ मूवमेंट दिखा रहा था, मतलब वहाँ पर सेलर्स ज़्यादा एक्टिव थे। आप उस टाइम पे मैंने सेंसिबल में आप आप अगर beginner है तो सेंसिबल का यूज़ कर सकते हैं। उस पर आपको ओपन इंटरेस्ट वाले ऑप्शन में जाना है और वहाँ पर आपको क्लियरली शो कर देगा, विजिबल होगा कि कहाँ पर कौन सी किस टाइम पे क्या कॉल राइटिंग या पुट राइटिंग किस स्ट्राइक प्राइस पे ज़्यादा हो रही है। तो आप वहाँ सर वहाँ से जो है ईजिली पता लगा सकते हैं कि किस लेवल के बाद मार्केट कहाँ पर गिरेगा। तो आप देख सकते हैं ग्यारह हज़ार पचास के लेवल पे काफ़ी सेलर्स यहाँ पर एक्टिव थे, तो इसके बाद मार्केट को गिरना ही था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं स्कैल्प कर रहा था तो मुझे छोटा ही सा पॉइंट चाहिए था, तो मैंने इस लेवल पे जो लिया हुआ था अपना Trade, तो मुझे पचा, आ, मैंने अपना Trade जो है ग्यारह हज़ार पचास के लेवल को टच करते ही अपना जो है निकालने का सोच रखा था पहले से ही माइंड में। और आप कैंडल के साइकोलॉजी को भी समझिए, यहाँ पर जो ये छोटे-छोटे कैंडल्स नीचे की तरफ क्लोजिंग दे रहे हैं, आपको अगर कैंडल की साइकोलॉजी के बारे में अगर आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा या आप अगर थोड़ा इसमें Beginner से ज़्यादा अगर आप इस चीज़ को समझ रहे होंगे तो आप इस वीडियो से समझ सकते हैं कि इस कैंडल को आप देख सकते हैं कि बायर्स जो है ऊपर की तरफ मार्केट को ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सेलर्स एक्टिव होने के कारण उसकी क्लोजिंग जो है कैंडल की आप देख सकते हैं नीचे की तरफ कर रहे हैं और इस सारे कैंडल से पता लग रहा है कि अब यहाँ से मार्केट जो है रिवर्स होने वाला है। और देख सकते हैं ठीक आपके बाद, सॉरी मेरे Trade लेने के बाद जो है दस, दस पंद्रह मिनट के बाद वापस से मार्केट काफ़ी तेज़ी से नीचे की तरफ मूवमेंट दिखाता है। और वहाँ से आपको मैं अभी आगे भी, मैं अभी आगे चल के दिखाता हूँ आपको, वहाँ के बाद मार्केट डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया मार्केट में। हालांकि मैंने पुट साइड का कोई Trade लिया नहीं, मैंने जो कॉल साइड का Trade लिया हुआ था उसी में मुझे जो लॉस हुआ था उसको मैंने एवरेज करके अपना profit में कन्वर्ट किया और मैंने वहीं पे अपना लैपटॉप बंद कर दिया, क्योंकि मुझे तीसरा Trade लेकर अपने छोटी सी गलती को, अगर मुझसे छोटी सी भी गलती हो जाती तो मेरा पूरा जो है profit वाइप आउट हो जाता। तो मैंने दो Trade लिया, दोनों Trade में मुझे जो है profit अच्छा खासा तो नहीं, ठीक ठाक हो गया था, जिसको मैं कम नहीं करना चाहता था ओवर ट्रेडिंग करके। और मार्केट भी आज का काफ़ी साइडवेज ही था। मिड निफ्टी अक्सर ऐसा ही होता है। मिड निफ्टी में क्या होता है कि प्रीमियम काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में मिल तो जाते हैं आपको, लेकिन मूवमेंट काफ़ी मतलब बहुत ही स्लो होती है। दिन भर में एक दो ही टाइम आपको ऐसा मिलेगा जिसमें मूवमेंट आपको एक दो कैंडल में ही अच्छी खासी मूवमेंट दिखेगी। उस, उसके अलावा जो है मार्केट पूरे दिन साइडवेज ही टाइप का रहता है। तो वहाँ पर आप क्वांटिटी को मैनेज करके, क्वांटिटी को बढ़ाकर आप अपने profit स्कैल्प करके निकाल सकते हैं, वरना वरना इसके प्रीमियम तो कम ही होते हैं, इसलिए आपको क्वांटिटी मैनेज करके वहाँ पर profit को निकालना होता है। तो वही किया मैंने, 700-800 क्वांटिटी मैंने यूज़ किया और मैंने स्कैल्प करके ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ का profit मैंने आज के डेट में गेन किया हुआ है। और मैंने आपको दोनों Trade के बारे में अपना दिखा दिया और मैंने स्ट्रेटेजी क्या follow किया। इसमें सिर्फ प्राइस एक्शन मैं ज़्यादातर फ्रेंड्स यूज़ करता हूँ देखना एक Trade को लेने के लिए अपने, और मुझे profit भी प्राइस एक्शन के बेस पे ही होता है। मैं ज़्यादा कोई इसमें अपना इंडिकेटर यूज़ नहीं करना चाहता, कभी-कभी मैं ईएमए का यूज़ कर लेता हूँ। और, और अगर आप भी beginner हैं तो आपको भी प्राइस एक्शन के गेम को समझना होगा, कैंडल के साइकोलॉजी को समझना होगा, और सबसे मेन चीज़ तो सिर्फ यही दोनों चीज़ है। उसके बाद अगर आप इंडिकेटर्स यूज़ करना चाहते हैं, कभी इंडिकेटर यूज आप अगर करेंगे तो आपको पता लगेगा कभी काम करते हैं कभी नहीं करते हैं। इसलिए आप थर्ड ऑप्शन हमेशा रखिए इंडिकेटर को। पहले दो चीज़ को आप कैंडल के साइकोलॉजी को समझिए, मार्केट किस डायरेक्शन में है, अगर अप ट्रेंड में है तो कोशिश करिए कि अप ट्रेंड में ही आप जो है कॉल साइड का ही लीजिए अगर आप बायर हैं तो, और ट्रेंड के रिवर्स होने का वेट करिए। कभी भी ट्रेंड के रिवर्स जाकर कभी भी Trade मत लीजिए, ट्रेंड के फेवर में ही आप जाकर Trade लीजिए। तो इन सब चीज़ों को आपको धीरे धीरे समझना होगा, तो आप भी जो है अच्छे profit निकाल सकते हैं। और आज के वीडियो में बस इतना ही था, ज़्यादा कुछ नहीं है। आप देख सकते हैं, अगर, अगर मैं आपको अपना कॉन्ट्रैक्ट नोट में भी दिखा दूँ तो एक सौ अड़तीस रुपये का मैंने चार्ज पे किया हुआ है। तो अगर आप मेरे profit में से एक सौ अड़तीस रुपये भी निकाल देते हैं तो मुझे यहाँ पर हज़ार, हज़ार पचास के आसपास जो है मेरा आज का profit था। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अब मिलते हैं एक नेक्स्ट Trade में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।